इस वीडियो में मैं आपको fertilization in Human यानी कि ह्यूमन में fertilization कैसे होता है और कहाँ पर होता है ये बताऊंगा। इस वीडियो में मैं आपको संक्षेप में बताने की कोशिश करूंगा कि fertilization कहाँ पर और किस तरह होता है। इसके लिए एक छोटा सा मैं आपको फिगर बना के क्रिएट करूंगा। ये स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं, ये सर्विक्स है, ये सर्विक्स, ये वेजाइना है, ये यूट्रस है और यहाँ पर ये ओवरी, इसे fallopian tube कहते हैं। इस सबको मिला करके fallopian tube, ये है fallopian tube. ये फिम्ब्री होती हैं, ये फिम्ब्री, ये ओवरी है। ये ओवरी जो होती है ये इधर भी है, एक पेयर ओवरी होती है, सेम कंडीशन यहाँ भी होती है। अब अंदर का जो होता है इसे कहते हैं myometrium. अंदर की जो लेयर होती है उसे कहते हैं myometrium. बीच की जो होती है मीजोमेट्रियम और बाहर की जो होती है उसे कहते हैं पेरीमेट्रियम। ये है फीमेल पेयर, ये इधर भी सेम होते हैं इसी तरह, वन पेयर ओवरी सेम इधर भी होता है ये।
एक
ये लिगामेंट्स द्वारा जुड़े होते हैं आपस में। मेन है, हम जानेंगे कि यहाँ पर fertilization कैसे कहाँ होता है। उसके लिए फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में इसमें हर महीने मेंस्ट्रुअल साइकिल के समय एमसी मेंस्ट्रुअल साइकिल, इसे हिंदी में कहते हैं मासिक धर्म, मासिक धर्म, मेंस्ट्रुअल साइकिल एमसी बोल देते हैं शॉर्ट में, मासिक धर्म या मेंस्ट्रुअल साइकिल एमसी। इस फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में एक जोड़ी ओवरी होते हैं जिसमें fallopian tube भी होती हैं और ये यूट्रस। यूट्रस में अंदर की जो लेयर होती है उसे myometrium, बीच की मेसोमेट्रियम और ये पेरीमेट्रियम। और यहाँ पर ही होती है सर्विक्स, जिसे हम यूट्रस का माउथ कहते हैं, माउथ ऑफ यूट्रस। तो यहाँ fertilization होता कैसे है मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। हर महीने मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान फोर्टीन्थ यानी मिडिल, हमें मेंस्ट्रुअल साइकिल 28 दिन का एवरेज साइकिल माना जाता है। तो एवरेज साइकिल के दौरान मान लीजिए यहाँ से ये 14 डेज मेंस्ट्रुअल साइकिल था 1 और ये 28वें दिन, तो 14वें दिन करीब करीब इस मिडिल में ऐसा माना जाता है कि 14वें दिन यानी जो मेंस्ट्रुअल साइकिल का मिडिल का टाइम होता है, आगे पीछे भी हो सकता है, वो 11, 12, 13, 14, 15 तक हो सकता है। तो यहाँ पर ova रिलीज होते हैं। कहाँ से? ये जो ओवरी होती हैं यहाँ से एक ova रिलीज होता है। ये सपोज करिए एग है और यहाँ से इसने रिलीज हुआ, ये रप्चर हुआ, ग्रेफिन फॉलिकल्स होते हैं, ग्रेफिन फॉलिकल बनते हैं और ये ova रिलीज हुआ। This is ova, यानी ये एग है, यानी एग यानी ova. इस तरह से एक ova रिलीज हुआ और ये फिम्ब्री द्वारा कैच कर लिया जाता है और यहाँ से ये ova होता हुआ ये यहाँ से और ये आता है आपका यहाँ आता है और ये fallopian tube में आ जाता है ova. इस तरह से ये egg fertilization sorry menstrual cycle के समय एक ova ओवरी से रिलीज होता है, वो लेफ्ट से भी उधर से भी हो सकता है, यहाँ से भी हो सकता है, फिम्ब्री द्वारा कैच कर लिया जाता है और यहाँ से ये fallopian tube में आ जाता है। अब आती है बात स्पर्म्स। कॉपुलेशन के समय इस वेजाइना में यहाँ पर यानी सर्विक्स के पास बहुत सारे स्पर्म्स डिपॉजिट कर दिए जाते हैं। 20 से 40 करोड़ तक sperm बहुत सारे यहाँ पर सीमेन डिपॉजिट कर दिया जाता है। इस सीमेन में बहुत सारे स्पर्म्स होते हैं करोड़ों, और यहाँ से जो sperm होते हैं वो सब चल के आते हैं, बहुत सारे sperm होते हैं।
ये sperm यहाँ से चल के आते हैं, बहुत सारे करोड़ों sperm होते हैं, इस तरह से sperm चल के आते हैं, ये sperm चल के आते हैं बहुत सारे, और यहाँ पर बहुत सारे sperm इस तरह से चल के आते हैं और यहाँ पर fallopian tube तक पहुँचते हैं। पाते हैं। अगर मोटाइल sperm होते हैं तो वहाँ करोड़ों की sperm क्या में यहाँ पे sperm आते हैं और यहाँ एग जो है इसको फर्टिलाइज करते हैं। तो फर्ट एग जो होता है उसको फर्टिलाइज करने के लिए, जैसे मान लीजिए एग है ये और ये एग है और यहाँ पर sperm है, ये ये sperm इसको फर्टिलाइज करेंगे। तो फर्टिलाइज के समय यहाँ पर करोड़ों करोड़ों स्पर्म्स, बहुत सारे स्पर्म्स इस एग को फर्टिलाइज करने के लिए ट्राई करते हैं, लेकिन कर तो एक ही पाता है, क्योंकि बहुत सारे स्पर्म्स इसकी लेयर को ब्रेक करने के लिए आवश्यक होते हैं। जो एग है उसकी लेयर को ब्रेक करने के, जिसमें दो लेयर होती हैं, जोना पेलुसिडा और जोना रेडिएटा। तो दो लेयर, जोना रेडिएटा और जोना पेलुसिडा, उन लेयर को तोड़ने के लिए, ब्रेक करने के लिए बहुत सारे sperm की ज़रूरत होती है और बहुत सारे मोटाइल sperm तो पहुंच जाते हैं यहाँ पर, बीच में भी डस्ट हो सकते हैं, यहाँ पर भी डस्ट हो सकते हैं, पास आउट भी हो जाते हैं, तो कुछ ही स्पर्म्स, इसलिए करोड़ों करोड़ों स्पर्म्स की आवश्यकता होती है ह्यूमन में। यानी ये बिल्कुल ऐसे ही है जिस तरह से किसी दौड़ में सभी लोग दौड़ते हैं, लेकिन कुछ थक कर रह जाते हैं, कुछ अपने डेस्टिनेशन तक पहुंचते हैं, लेकिन नंबर वन तो एक ही होता है। इसी तरह यहाँ पर भी एक sperm जो एक एग को फर्टिलाइज करेगा, किसी तरह वो sperm यहाँ पर ये sperm है ये ट्राई कर देता है और यहाँ पर ये बना देता है जाइगोट। यानी ये जाइगोट इसने यहाँ पर ये sperm आया और इसने fertilization कर दिया। तो हम कह सकते हैं ये sperm आया था और यहाँ पर fertilization हुआ, जाइगोट बन गया। तो fertilization कहाँ हुआ? fallopian tube में। Fertilization occur in fallopian tube, ये fallopian tube में fertilization हो जाता है। ये फीटस के welcome के लिए रेडी होती है मेंस्ट्रुअल साइकिल के बाद। मेंस्ट्रुअल साइकिल में, सॉरी, मेंस्ट्रुअल साइकिल में ये जो myometrium है ये रेडी होती है। अब यहाँ से जो fertilization हुआ है, fertilization के बाद इसमें स्थिति आती है, मोरूला होता है, ब्लास्टुला हुआ है, और उसके बाद फिर यहाँ पर ये जो यहाँ पर आके इसमें इम्प्लांट होता है, इसमें इम्प्लांट हो जाता है। ये, ये जो एग था और ट्वेंटी फर्स्ट डेज में प्लासेंटा बन जाता है, यानी ये एक हफ्ते के अंदर यहाँ पर आता है और यहाँ पर इम्प्लांट हो जाता है। तो implantation यहाँ पर होता है, ये यहाँ भी दीवार में हो सकता है कहीं भी। और उसके बाद ट्वेंटी फर्स्ट डेज में इक्कीस से बाईसवें दिन में प्लासेंटा बनना शुरू हो जाता है। इसको यहाँ पर इम्प्लांट करने के लिए जो हार्मोन्स होते हैं oestrogen और progesterone, ये यहाँ ओवरी में निकलते हैं। ओवरी से इसको इम्प्लांट में सहायता करते हैं। अगर ऐसा नहीं होता है, progesterone अगर कमी हो जाती है तो implantation नहीं होता है और ये पास आउट हो जाता है। तो आपने इस वीडियो में ये जाना कि मेंस्ट्रुअल साइकिल के समय कब एग रिलीज होता है फोर्टीन दिन, और एग रिलीज के बाद कहाँ पर fertilization. एक बार एक क्वेश्चन आया भी था यूपीएससी में कि where is the site of fertilization in human, तो the site of the fertilization in human is fallopian tube. तो fallopian tube में fertilization होता है, ये आपने इस वीडियो में देखा।